नमस्कार दोश्तों स्वागत है आपका इलबार फिर्फ हमारे चैनल दावत में आज मैं एक डम नए श्टाइल में बनाने जा रहा हूं सरस्व का साल तो चलिए सुरू करते हैं कि प्रेश कुकर्मे में पहले सबसे पहले यह मैंने लगवग ढायशोगरान के आए सबसे लीए सरस्व को दो के मैंने बारीक-बारीक काट लिया है अब मैं इसको प्रेश कुकर्में डाल रहा हूं हूं है जितना मेने सरस्व ले थी 100 ग्रान उतना ही मैंने ये पालक लिया है इसको भी मैंने बारी बारी काट लिया है ये जो में इसमें डाल रहा हूं लगभंग 100 ग्राम के आसपास मैंने ये मेठी लिये इसको भी मैंने दो के बारी काट लिया है ये इसमें डाल रहा हूं कि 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 यह 50 गडयामी के आस-पास ज़ाए इसको झुब्ले बारी बारी चाटके कि इसमें डाल दिया है एक वारा अप इस तरह से बनाना दोस्तों सक्सों का साल बहुत ही इतीटेश्टी बनता है एक वारा आप ट्राई जरूर करना यह मैंने 8 से 10 के लिए TOP 25 भी आइसे 8 के चिलael के 2 अचिन के डाल साइब वह इस तरह से मैंने फर्स जाकिज मैं इसाइब एक वार हीं ड सक्टूकरрал कि मैंने लगवाग एक चमाचिस में नबग ढाल दिया है और थोड़ा सा यह हल्दी नाव पाउगा है यह जमाज भी चार सिर्थी नगाऊगा तो यह हमारा अच्छे से ब्लाए हो गया है अच्छे मैं अब मैं इसमेसे यह टमाटर के शिर्के निगाल दे रहा हुआ मैंने इसलिए टमाटर के शिर्के माश में इसमे से किस अधिलल करें नकाल दिये इसलिए इसलिए हिस्टे में सुमीरिया रहो हा möधा कर्ची के आप इस तरह से मिला लेना है इस तरह से मिलाना है अच्छे से भोटना है आप दूसको एक बाद इस तरह सी बना की देखना उस्तों आप पस्वों का साग और फिर मुझी कमेंट करके बताना कि कैसा बजाओ बहुत ही तेश्टी बनता है कि मैंने दो से तीन चम्मत बेसन लिया इसका घोल बना लिया है यह मैं इसमे डाल रहा हूँ आई से इसमें जादाल मक्यका आट्र आट बाटे हैं लेकिन एक बार आप बेसन के ब्लब सब्सक्वादि बनाना बहुत ही स्वाधिश्च बनेगा अ इसको मैंने अच्छे से खोल लिया है और ये में इसमें डाप रहा है इसको मैं फिर से गेस पर रखेंगा कम से कम 10 से 20 मिनुट 10 से 15 मिनुट के लिए में में इसको गेस पर रखेंगा और दूसरी चूले पर में इसके तड़की की तहारिका यह मैंने कडाई रख लिए अब मैं इसमें इस सर्सों का तेल डाल रहा हूं सर्सों के तेल में ही बनाना है बहुत ही स्वादिष्ट बनता है सर्सों के तेल में सर्सों का साथ सर्सों का तेल अच्छे सी करम हो गया है इसमें अब मैंने गेस को कम कर दिया है मैं इसमें और ये एक चमप जीरा अधर्क लुखन मुखन और जीरा, हब तम इसमें प्यास ब्यास डाउवा, 활त हो गया खूँगूँैखवनं- यहिस्त व्यास डालड़ा होुगया देखिए- अगरे मक्संद और जीरत अमवेश में एक प्याद जादों बचादर नहीं हुआ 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 है में जारा पकाना निजी को हल्का सा कलर आजाएंगा इसनि प्याद के कलर हल्का सचीएं हुआ है इतना ही उमको कर रहे है इस जारा नेट विश्ण को कर दे रहा हुआ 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 है कि ये दू चम्मस में जिसमी लाल मेंच दाना हूँ हूँ है व्छानवर्ट नम्क मेले शर्सुल रुब गॉयल करते हैं इसमें भी डाला था है इस जनवे लाल मेंच में चनकी मसाला डाल है थोड़ा सामय इसमे पारी डाल गप युशित अब इसमें पारी डाल रहाओ इसमें पारी इसमें कट मुझे जार है इसको कि बहुती टेश्टी बनेगा इससे तो असल का साथ कि असाथ है इसको कि अधिये किसे बढ़िया कलर आया है कि अधिक लुद्सा में हरी में चुपाव गाओं कि तीन कि चार बारिक काथ कि अधिये धनिया पाओर डाला है मैंने हाँ जो समय अधियो अधियो चुपावर दो चुमा धियर हाँ घ्यास में बीजिमपी रखा है कि अधिया उख पी में मसादे कापार एक मासाले चिस से पकड़े हैं और वे इसमें सस्थो अधाए है इस बॉइन किया है, जिनने इसमें सब्समूर आए हुग। वाद में अच्छी सी में लागए है। इतना बढ़िया कलर आया है इसमें। और इसमें जहात karşıya कषिए अधिया कहरी है। पानी नहीं लादेदी है। इसमें ज्यादा पानी नहीं लालना है। बहुत अच्छा है। अच्छी परियर कलर आरहा है इसमें। अच्छी सी बंडिया है। दीर भिज्म में चैंपडस मरें। कि इसमें तोड़ा से यहारा दनिया डावी है और यह थोड़ा सा मक्खा लिए इसी तरह से बना कर ट्राइब बहुत ही टेस्टी नुगता है तो दोस्तों अगर आपको यह रेस्वी बसना आई हो तो हमारे चैनल डावत को सब्सक्राइब करें और इस वेडियों को लाएक औ झाल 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 स्ब्सक्टारा है और यह बस्तों को पर यह तो ध।